केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री DR HARSHVARDHAN सिंह को विश्व स्वास्थ्य संगठन के 34 सदस्यीय एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन का पदभार मिल गया है। उन्होंने जापान के डॉक्टर हिरोकी नकतानी का स्थान ग्रहण किया है। वर्तमान में विश्व स्वास्थ्य संगठन में भारत को महत्वपूर्ण पद प्राप्त होना आगे के लिए बहुत लाभप्रद हो सकता है। कोरोना काल में भारत ने अपने देश में कोरोना रोकने के साथ साथ पूरे संसार में भी मेडिकल सहायता प्रदान की है। बीते मंगलवार को एक सौ चौरानवे देशों की विश्व स्वास्थ्य सभा द्वारा भारत को कार्यकारी बोर्ड में नियुक्त करने के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए। डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया समूह ने पिछले वर्ष सर्वसम्मति से निर्णय लिया था कि भारत को तीन वर्ष के लिए कार्यकारी बोर्ड के लिए चुना जाएगा। DR HARSHVARDHAN का चयन विश्व स्वास्थ्य संगठन की कार्यकारी बोर्ड की बैठक में किया गया। क्षेत्रीय समूहों के बीच अध्यक्ष का पद एक वर्ष के लिए रोटेशन द्वारा आयोजित किया जाता है और ये पिछले वर्ष तय किया गया था कि शुक्रवार से शुरू होने वाले पहले वर्ष के लिए भारत का उम्मीदवार कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष होगा। कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष का पद पूर्णकालिक कार्य नहीं है और चेयरमैन को कार्यकारी बोर्ड की बैठकों की अध्यक्षता करने की आवश्यकता होगी। कार्यकारी बोर्ड चौंतीस व्यक्तियों से बना है जो तकनीकी रूप से स्वास्थ्य के क्षेत्र में योग्य है। बोर्ड वर्ष में कम से कम दो बार बैठक करता है और मुख्य बैठक आमतौर पर जनवरी में होती है। स्वास्थ्य सभा के तुरंत बाद मई में दूसरी छोटी बैठक होती है। कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष का मुख्य कार्य स्वास्थ्य सभा के निर्णयों और नीतियों को प्रभावी बनाने के लिए सलाह देना है। बीते सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा को संबोधित करते हुए DR HARSHVARDHAN ने कहा था कि भारत ने कोविड नाइन्टीन महामारी रोकने के लिए समय-समय पर सभी आवश्यक कदम उठाए हैं।